हेलो मेरे चांद सितारों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। तो मेरे चांद सितारों, आप लोगों की ही फरमाइश पर आज ये वीडियो लेकर आया हूँ आप लोग के सामने। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे, हमने एक वीडियो अपलोड किया था तीस महत्वपूर्ण चिन्हों के संकेत, ठीक है, तो वो हिंदी में था और बच्चे बोल रहे थे कि इसका सर इंग्लिश वर्जन लाइए, बहुत दिन से कर रहे, कह रहे हैं वो लोग, कमेंट कर रहे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसलिए नहीं अपलोड कर पा रहा था वीडियो। तो आज फाइनली आप लोग को ये वीडियो मिल रहा है, ठीक है, इंग्लिश वर्जन में। इसका हिंदी वर्जन अगर देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ से देख सकते हैं। उसको करीब चार लाख बच्चों ने देख चुका है, ठीक है। तो आपको भी अगर देखना है तो देख लीजिए, नहीं तो अगर इंग्लिश वाले हो तो भैया ये देखो, पापा की परियां आप लोग के लिए ये है, ठीक है, अंग्रेजी मीडियम वालों के लिए। चलिए, तो हमारा टॉपिक क्या है? हमारा आज का टॉपिक है करीब 55 मोस्ट इंपॉर्टेंट Physics के जो सिंबल होते हैं उनको भैया क्या बोलते हैं, ठीक है, पहचानना आना चाहिए आपको। चलिए, तबीयत थोड़ी ख़राब है, एडजस्ट कर लेना, ठीक है। देख रहे हो गला बैठा हुआ है, बोल नहीं पा रहा हूँ, लेकिन भैया आप लोग के लिए तो मैं जब तक सांस रहेगी तब तक बोलता रहूँगा। तो चलिए भैया, ज़्यादा तारीफ वारीफ करने की आदत ही नहीं है, जानते ही हो। चलो कम here my dear, शुरू करते हैं। देखो एरिया, एरिया को हम लोग लिखते हैं कैपिटल ए से, ठीक है, किससे लिखते हैं? कैपिटल ए से। तो अगर कहीं एरिया की बात की जाएगी तो वहाँ पर हम उसको कैपिटल ए से लिख सकते हैं। ओके, चलिए ये हो गया। फिर बात करते हैं एसिलरेशन। तो एसिलरेशन को आप लोग स्मॉल ए से लिख सकते हो। किससे लिखोगे? स्मॉल ए से। ओके my dear. और फिर मास, मास को हम लोग स्मॉल एम से लिखेंगे। ओके डियर। चलिए टाइम, टाइम मतलब समय, जो कि है आप लोग का खराब। <laughs> चलिए इसको हम लोग लिखेंगे स्मॉल टी से। चलिए वेलोसिटी, वेलोसिटी को हम लोग स्मॉल we से लिखते हैं। ओके, कुछ समझ में आवत है हो नहीं, दिक्कत होए तो इसे बताया। <laughs> देखो फिर बात करेंगे फोर्स, फोर्स को हम लोग कैपिटल एफ से डिनोट करेंगे। अगर कहीं भी कैपिटल एफ दिख जाए तो उसको क्या बोलोगे? उसको आप लोग फोर्स कहोगे, कहोगे ना। और वर्क, वर्क को हम लोग डब्लू से लिखते हैं। किससे? डब्लू से। चलिए फिर करंट, करंट को हम लोग कैपिटल आई से लिखते हैं। कोई कोई महानुभाव स्मॉल आई से भी लिख देता है, कोई दिक्कत नहीं है, संविधान में नहीं लिखा है ये कि करंट को हम लोग स्मॉल आई से लिखेंगे या कैपिटल I से, ठीक है। तो आपकी इच्छा, आप स्वतंत्र भारत के स्वतंत्र नागरिक हैं, ठीक है। रेसिस्टेंस को आप लोग इस कैपिटल आर से लिखेंगे। रेसिस्टेंस को किससे? कैपिटल आर से लिखोगे। ओके, चलिए अब मोमेंटम की बात की जाए तो मोमेंटम को आप लोग पी से लिखोगे, कैपिटल पी से।
अब कुछ जो महान भाव हैं वो कहेंगे सर प्रेशर को भी तो पी से लिखते हैं, बिल्कुल लिख सकते हो my dear, बिल्कुल लिख सकते हो। और ये आपको जो ट्रायंगल शेप का दिख रहा है भैया चिन्ह, ये ट्रायंगल शेप का चिन्ह दिख रहा है, इसको आप लोग क्या बोलोगे सर? ये डेल्टा है। क्या है? डेल्टा। और ये जो फंड काढ़े बैठा है इसे फिटारा घस बबुआ, इसको भी डेल्टा ही बोलते हैं। तो डेल्टा भैया इसको भी बोलते और इसको भी बोलते हैं। ओके, कोनो दिक्कत नहीं खे। चलिए फिर बात करेंगे कैपिटल सी। ये है आपकी स्पीड ऑफ लाइट। वैल्यू क्या होती है, इसकी औकात कितनी होती है? Three into ten to the power eight metre per second आना चाहिए। चलिए ये है आपका ईटा। जो यन है ना उसकी टंगिया जो है, जैसे यन बनाते हो ना आप लोग ऐसे, तो उसकी जो टंगिया है मतलब पैरवा, अंग्रेजी मैडम क्या बोलते हैं उसको, फुट, मैं फिट, इसको खींच दो। टांग खींचना तो आता ही है आप लोग को, बहुत तेज हो इसमें। तो ये बन गया ईटा, इसको क्या बोलेंगे? ईटा बोलेंगे my dear. आगे चलो, कम here. अब बात करेंगे ई। ये क्या है प्यारे? ये है एनर्जी, ठीक है, उन ऊर्जा जो आपके अंदर बहुत कूट कूट के भरी बा। ये क्या है? कैपिटल ई, एनर्जी बोलेंगे इसको। अब बात करेंगे अच्छा, और इलेक्ट्रिक फील्ड, हिंदी वाले क्या बोलते हैं इसको? इसको हिंदी वाले कहते हैं विद्युत क्षेत्र, और आप लोग इसको बोलते हो इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इसको भी कैपिटल ई से ही लिखते हैं प्यारे। अब बात करें अगर कैपिटल बी की, तो भैया कैपिटल बी को भी हम लोग ले लें, नहीं तो बी गुस्सा हो जाएगा। चलिए मैग्नेटिक फील्ड है ये, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? इसको चुंबकीय क्षेत्र बोलते हैं, तो इसको हम लोग कैपिटल बी से लिखते हैं। ये तो बच्चे बच्चे को पता है। इसको क्या बोलते हैं? थीटा है। ये क्या है? थीटा है। इसको बोलते हैं लैम्डा। क्या बोलते हैं? लैम्डा। उल्टा वाई, वाई देखे हो ना, उसको उल्ट दो, सर नीचवा कर दो, गोड़वा उसका ऊपरा कर दो, उसको क्या बोलोगे? उसको लैम्डा बोलेंगे हम लोग। ये क्या है? एप्सिलॉन है। ये क्या है? एप्सिलॉन। और इसके नीचे अगर सफिक्स में हम ऐसे जीरो कर दें तो उसको एप्सिलॉन नॉट पढ़ते हैं प्यारे। क्या पढ़ते? एप्सिलॉन नॉट पढ़ते हैं। अब म्यू, ये क्या है सर? ये जो स्मॉल लेटर वाला जो यू होता है ना, यहाँ पे देख लो प्यारे, ये यू होता है ना सर, होता है इस, इस यहाँ भी एक टोंट निकाल दो इसके, ठीक है, पूंछ, और इसको बोलेंगे हम लोग म्यू। और इसी के सफिक्स में छोट भरे एकदम नान भरे छोटा सा अगर जीरो लिख दो तो उसको बोलेंगे म्यू नॉट, ठीक है। तो ये म्यू हो गया, और उसके नीचवा क्या बैठा है? इस म्यू के नीचवा बैठा है इसका मामा म्यू नॉट, ठीक है। <laughs> देखो अब ये है आपका न्यू, म्यू आ गया तो भैया न्यू को नहीं बुलाओगे उसके फूफा को तो वो गुस्सा हो जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया न्यू, तो म्यू का फूफा न्यू। ये क्या होता है, इसको ऐसे करके ऐसे कर दो भैया, इसको मुंह टेढ़ा है ना, मुंह टेढ़ा है, फूफा जी का मुंह हमेशा टेढ़ा रहता है। <laughs> गुस्सा मत होना प्यारे, सब मजाक। देखो अब ये न्यू हो गया। अब ये कौन है, टाउ, और ये टाउ को आपने क्या लिख दिया है, टाउ ही लिख दिया है। तो इसलिए भैया इसको हम लिखेंगे यहाँ पे कैसे, इसको हम टाउ लिखेंगे, इसको हम टाउ लिखेंगे, ठीक। ये है टाउ, क्या है टाउ, ताऊ जी को तो जानते हो ना, हाँ, तो ये म्यू नॉट के ताऊ जी हैं। अब बात करेंगे सिग्मा की, तो सिग्मा कौन है प्यारे, ये देखो सिग्मा है भैया, इनके कौन है, ये रिश्तेदार ही हैं ये भी, ये सिग्मा है। और सिग्मा भैया ये दो भाई हैं, दिखने में अलग अलग हैं, ठीक है, छोटे बड़े, ये बड़े हैं ये छोटे हैं। ये सिग्मा देखो कैसे, एक सिग्मा ये आपका ऐसे करके ऐसे बना देना, और एक सिग्मा ये भैया ऐसे बना देना। ना से नल पढ़े हो ना प्राइमरी में, प्राइमरी में तो आप लोग पढ़े ही नहीं हो, खिचड़ी खाने जाते थे हम लोग प्राइमरी में, हम पढ़े हैं भैया, तो हम बता रहे हैं। इससे देखो ना से नल पढ़ते थे तो ना का जो ऐसे होता है ना, इसका पैरवा काट के भैया ऑपरेशन करके निकाल दो अगर, तो इसको बोलेंगे हम लोग सिग्मा। क्या बोलेंगे, सिग्मा बोलेंगे। अब हर हर भोले हर हर भोले, ये क्या है, भोलेनाथ का त्रिशूल है। और इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको साई बोलते। क्या बोलते, साई बोलते, ओके। और इसको क्या बोलते, इसको हम लोग फाई बोलते। क्या बोलते, साई के मौसिया कौन है, फाई है। साई के मौसिया फाई हो जाएंगे। इनको कैसे बनाते हैं आप लोग, जैसे ओ बनाते हो ना, O for orange, O for orange. अब कुछ लोग कहेंगे नहीं सर ओ फॉर आउल होता है, बिल्कुल होता है। आउल वाले, जो आउल वाले बुद्धि के होंगे वो आउल बोलेंगे। इसका ऑपरेशन कर दो, बीच में पेटवा फाड़ दो, तो ये बन जाएगा आपका, क्या बन जाएगा, ये फाई बन जाएगा। अब ये फाई की चाची है चाई यहाँ पे, तो चाई को भैया देखो, अगर चाची को नहीं बुलाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो फाई की चाची, इनको हम चाई बोलते हैं। इनका सब भैया कमवा उल्टा रहता है, इनका कमवा सब उल्टा है, ऐसे कर दो ऐसे कर दो। इनको क्या बोलेंगे, इनको चाई बोलेंगे प्यारे। अब देखो भैया, अब चाई चाई, अब इनके भैया इनके चाचा को क्या बोलेंगे, पाई बोलेंगे। इनको चाचा को क्या बोलेंगे, पाई, ठीक है। फाई के चाचा पाई, इनको क्या बोलते, पाई। ऐसे करके ऐसे कर दो, एक ऐसा कर दो। इनका दोनों गोड़वा जो है ना, पैरवा, पैर जानते हो ना नहीं जानते, नहीं जानते तो बधाई हो। इनका पैरवा जो है विकलांग है, वो पोलियो हो गया है, टेढ़ा है ऐसे, ठीक है। इधर से आया बढ़िया सीधा सीधा, बदिया में टेढ़ हो गया। तो ये क्या है, पाई है। पाई की वैल्यूआ तो जानते हो ना, थ्री पॉइंट वन फोर बिल्कुल, या ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, या क्या होता है? Three point one four. अब ये कौन है भैया? रो हैं। इनका तो कम है भैया रोने वाला, ये हमेशा रोते रहते हैं। अब इनका भैया क्या है, इनको लिखने का तरीका भी सीखते रहो साथ साथ में, यहाँ तो लिखा ही है। देखो जिससे ये पी है ना, अब पी से क्या करो, इनकी तबीयत ख़राब हो गई थी, इनको पैरालाइज हो गया था, तो इनका भैया टेढ़ हो गया शरीर, ये ऐसे हो गए, तो इनको रो बोलते हैं, और ये रोते रहते हैं हमेशा, ठीक है, ये रो हैं। अब ओम, ओम हरि ओम, ये कौन है? ओम है, ठीक है। अब ये ओमेगा है, ओम और ओमेगा साढ़ू साढ़ू हुए हैं, क्यों हुए? साढ़ू साढ़ू। <laughs> अब साढ़ू भी नहीं जानते होगे किसे बोलते हैं, मम्मी से पूछना किसे बोलते हैं। अब ये क्या है? एंगस्ट्राम है। ए के ऊपर भैया एक ठो अंडा रख दो तो वो एंगस्ट्राम बन जाएगा। क्या बोलते हैं इसको? एंगस्ट्राम। वैल्यूआ कितनी होती है वो? Ten to the power minus ten होती है ना? अगर होती है तो बोलो भैया, अगर नहीं होती तो कमेंट करके बताओ, जल्दी बताना। और ये टी, टी क्या है भैया? Time period. कैपिटल टी क्या होता है? Time period. स्मॉल टी से टाइम, केवल समय को लिखते हैं, ये टाइम पीरियड है। हिंदी वाले क्या बोलते हैं इसको? आवर्तकाल बोलते हैं प्यारे। ये क्या है? स्मॉल एफ क्या है? ये कौन सी भैया प्रेतात्मा आ गई? तो ये फ्रीक्वेंसी है मेरे चांद सितारों, मेरे जिगर के छल्लों। स्मॉल एफ को हम लोग फ्रीक्वेंसी बोलते, क्या बोलते? फ्रीक्वेंसी, ठीक है। और जहाँ भैया टाइम पीरियड रहेंगे उनके आसपास ये फ्रीक्वेंसी, दोनों लोग भैया साथ रहते हैं, लैला मजनू हैं, ठीक है। जहाँ टाइम पीरियड वहाँ फ्रीक्वेंसी, बहुत गहरी मित्रता है दोनों में, पूछो मत। अब स्मॉल जी ये क्या है? ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है, ठीक है, गुरुत्वीय त्वरण हिंदी में इसको बोलते हैं। तो इसको स्मॉल जी से लिखते हैं हम लोग। इसकी वैल्यू कितनी होती है? 9.8 होती है ना। अब कैपिटल जी भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मॉल जी और कैपिटल जी की वैल्यू, कैपिटल स्मॉल जी की वैल्यू 9.8 और कैपिटल जी की क्या बताई हमने? 6.67 into ten to the power minus eleven. और इसकी यूनिट क्या होती है? न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर, ठीक है। आप लोग कैपिटल जी की वैल्यू विथ इसकी यूनिट कमेंट करके बताना, मैंने केवल एक बार बोला है, जो लोग ध्यान से सुने होंगे उनको पता होगा, चीटिंग नहीं करने का, ठीक है। चलिए अब 40 नंबर पे पहुंच गए हम लोग। ये क्या है? के और सफिक्स में छोटा सा छोटा सा बच्चा है उसका स्मॉल ई, उसको लिए बैठा है, इसको क्या बोलेंगे? Kinetic energy. K for kinetic, E for energy. तो ये है आपकी काइनेटिक एनर्जी, हिंदी में इसको बोलते हैं गतिज ऊर्जा, ठीक है। हिंदी भी सुनते रहो, अच्छा लगेगा।
ठीक है। अब ये कैपिटल यू क्या है आपका? पोटेंस, पोटेंशियल एनर्जी। जहाँ भैया काइनेटिक एनर्जी की बात की जाती है तो भैया जान लो कहीं अगर इस कैपिटल लेटर में यू लिखा है तो उसको आप लोग क्या बोलोगे? उसको आप लोग बोलोगे पोटेंशियल एनर्जी। और क्यू, क्यू क्या है आपका? चार्ज है। क्या है? चार्ज। चार्ज को हम लोग किससे? क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं प्यारे। ओके, अब पहुंच चुके हैं हम लोग 43 पे। अब कैपिटल क्यू स्मॉल क्यू से तो चार्ज को लिखते हैं, तो भैया कैपिटल क्यू को नहीं लिखोगे तो वो गुस्सा हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों नात बात हैं, ठीक है, जीजा है इसके स्मॉल क्यू के। ये कौन है? हीट है, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? उष्मा शायद बोलते हैं। और V, capital V, capital V होता है वॉल्यूम। क्या होता है? वॉल्यूम। वी से वॉल्यूम लिखेंगे। अब डेंसिटी, डेंसिटी को हम लोग कैपिटल डी से लिखते हैं प्यारे। ओके, अब पावर, कैपिटल पी से पावर। तो सर कहोगे आपने यहाँ पर तो पी से बताया था कि मोमेंटम होता है। जी बिल्कुल होता है, प्रेशर को भी कैपिटल पी से लिखते हैं, पावर को भी पी से लिखते हैं। तो ये एकदम फिक्स नहीं है कि हम पी से केवल मोमेंटम को ही लिखेंगे या केवल पावर को ही लिखेंगे। आप जिस जगह हो, आप जैसा आपका टॉपिक होगा वहाँ से क्लियर हो जाएगा कि ये पी यहाँ पर है तो ये किस लिए है, इसको क्या बोलेंगे, पावर बोलेंगे या मोमेंटम बोलेंगे या प्रेशर बोलेंगे, आपको खुद आइडिया लग जाएगा, ठीक है। अब पी से प्रेशर भी लिख दिया है इसीलिए मैंने कि प्रेशर को भी लिखते हैं, पावर को भी लिखते हैं, मोमेंटम को भी लिखते हैं। ओके, अब वी से पोटेंशियल, वी से क्या होता है? पोटेंशियल। वी से वॉल्यूम को भी लिखते हैं, इसलिए मैंने पोटेंशियल को नहीं छोड़ा कि अगर छोड़ देते तो कहो कि आप लोग कमेंट करके सर वी से तो पोटेंशियल को भी लिखते हैं, आपने छोड़ क्यों दिया? तो इसीलिए मैंने लिख दिया कि वी से वॉल्यूम को भी लिखते हैं, पोटेंशियल को भी लिखते हैं, अकॉर्डिंग टू टॉपिक। जिस टॉपिक को आप पढ़ रहे हो उसके अनुसार भैया वहाँ पर उसको वो बोलेंगे, क्या बोलेंगे, जो होगा, ठीक है। अब स्मॉल एच, ये क्या है? प्लांक्स कांस्टेंट है। स्मॉल एच से क्या होगा? Planck constant. ओके, अब ये भैया क्या है? अल्फा है। क्या बोलते इसको? अल्फा बोलते। कैसे बनाते इसको? ऐसे करके ऐसे कर दो, हो गया ये, ये अल्फा। ये क्या है? बीटा है। बी लिख के नीचे और टंगिया उसका जो पैरवा है ना थोड़ा सा खींच दो, वो बीटा हो जाएगा। और ये गामा, ठीक है। ये भैया तीनों भैया बहुत एकदम क्लोज वाले फ्रेंड है, अल्फा बीटा गामा, ठीक है, अल्फा बीटा गामा। ये क्या है आपका? जे, ये है आपका एंगुलर मोमेंटम। तो भैया जे से किसको लिखते हैं? एंगुलर मोमेंटम को। पापा पर यहाँ कोई दिक्कत तो नहीं है? दिक्कत होगा तो कमेंट करके बताना तुरंत। ओके my dear Come here, small R, इसको किससे, इसको क्या बोलते हैं भैया? रेडियस बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? रेडियस बोलते हैं। गुड बॉय गुड, बहुत सही जा रहे हो। एल, इसको एंगुलर मोमेंटम। अब कहोगे सर जे से एंगुलर मोमेंटम, तो कहीं पर जे से लिखते हैं, और कोई कोई भैया नहीं मानता है कि जे हमें अच्छा नहीं लगता, आई डोंट लाइक जे, तो वो एल से लिखते हैं। जिसको एल नहीं अच्छा लगता वो जे से लिखते हैं। सबकी अपनी अपनी पसंद, ठीक है। तो जे से भी लिख सकते हो आप लोग एंगुलर मोमेंटम को, और एल से भी लिख सकते हो। आप स्वतंत्र भारत के स्वतंत्र नागरिक हो, आप कुछ भी कर सकते हो यार, किसकी हिम्मत है आपको रोकने की। तो इतना क्लियर हो गया। मज़ा आया कि नहीं वीडियो में ये ज़रूर बताना कि सर मज़ा आया है या नहीं आया। और वीडियो आपके लिए इम्पॉर्टेंट साबित हो अगर, तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिए, और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स लोग को वीडियो शेयर कीजिए। ओके, इसी तरीके का वीडियो लाता रहता हूँ। अच्छा मैं साइड हो रहा हूँ, आप लोग चुपके से इसका स्क्रीनशॉट लेकर अगर नोट करने लायक समझो तो कहीं पर नोट कर लेना, ठीक है, या फ़ोन में ही पड़े रहने दो। ले लिया स्क्रीनशॉट, वेरी गुड। चलिए तो अब हम अलविदा लेते हैं भैया, ठीक है। इसी तरीके का वीडियो आपको देता रहता हूँ। कोई भी टॉपिक आपको Physics में अगर डिस्टर्ब कर रहा है या मैथ में या केमिस्ट्री में, तो आप लोग बिंदास होकर कमेंट करके प्यार से लिख देना लाइन एक लाइन कि ये टॉपिक हमें एक भूत प्रेत की तरह परेशान कर रहा है सर, प्लीज़ हेल्प मी। हम आपके लिए ज़रूर वीडियो प्रोवाइड करेंगे। हो सकता है एक दो दिन लेट हो सकता है, लेकिन देंगे ज़रूर, आपकी हेल्प हम करेंगे ज़रूर। ओके, तो मिलेंगे हम लोग एक नए वीडियो में। बाय बाय, सी यू। हंसते रहो, खेलते रहो, मुस्कुराते रहो भैया।